Kharmas शुरू, एक माह तक नहीं होंगे शुभ मांगलिक कार्य, जाने कैसे तय किए जाते हैं शुभ लग्न और मुहूर्त। Kharmas सोमवार 15 मार्च से पूर्ण रूप से शुरू हो गया है। इसके साथ ही शुभ कार्यों, मांगलिक कार्यों पर महीने भर का विराम लग जाएगा, जो अगले महीने 14 अप्रैल बुधवार को सूर्य के मेष राशि में प्रवेश करने के साथ ही समाप्त हो जाएगा। इस दिन से शुभ मांगलिक कार्य शुरू होंगे। Kharmas में Pitra Pinddan का खास महत्व है। Kharmas में भगवान विष्णु की विधिपूर्वक पूजा पाठ करने से अत्यंत प्रसन्न होते हैं और जातक यहाँ सब प्रकार के सुख भोग कर मृत्यु के बाद भगवान के दिव्य गोलोक में निवास करता है। धार्मिक अनुष्ठान अगर Kharmas में किया जाए तो अतुल्य पुण्य की प्राप्ति होती है। भगवान नारायण का पूजन होगा विशेष फलदायी। Pandit Rakesh Jha ने पांचांगों के हवाले से बताया कि बनारसी पंचांग के अनुसार चौदह की रात सात बज के अट्ठावन मिनट बजे सूर्य मीन राशि में प्रवेश किया। सूर्य ही संक्रांति और लग्न के राजा माने जाते हैं। ज्योतिष के मुताबिक Kharmas में कोई भी शुभ मांगलिक आयोजन नहीं होंगे, जैसे कि विवाह, नए घर में गृह प्रवेश, नए वाहन की खरीद, संपत्तियों का क्रय विक्रय, मुंडन संस्कार जैसे अनेक शुभ कार्य वर्जित होते हैं। सूर्य गुरु की राशि धनु एवं मीन राशि में प्रवेश करता है तो इससे गुरु का प्रभाव समाप्त हो जाता है। खासकर इस समय विवाह संस्कार तो बिल्कुल नहीं किए जाते हैं, क्योंकि विवाह के लिए सूर्य और गुरु दोनों को मजबूत होना चाहिए। ऐसे तय किए जाते हैं शुभ लग्न और मुहूर्त। शादी के शुभ लग्न व मुहूर्त निर्णय के लिए वृष, मिथुन, कन्या, तुला, धनु एवं मीन लग्न में से किन्हीं एक का होना जरूरी है। वहीं नक्षत्रों में से अश्विनी, रेवती, रोहिणी, मृगशिरा, मूल, मघा, चित्रा, स्वाति, श्रवणा, हस्त, अनुराधा, उत्तरा फाल्गुन, उत्तरा भद्र व उत्तरा आषाढ़ में किन्हीं एक जा रहना जरूरी है। अति उत्तम मुहूर्त के लिए रोहिणी, मृगशिरा या हस्त नक्षत्र में से किन्हीं एक की उपस्थिति रहने पर शुभ मुहूर्त बनता है। बताया गया कि यदि वर और कन्या दोनों का जन्म ज्येष्ठ मास में हुआ हो तो उनका विवाह ज्येष्ठ में नहीं होगा। तीन ज्येष्ठ होने पर विषम योग बनता है और ये वैवाहिक लग्न में निषेध है। Sadbhawna Paati News.
Powered by Arthros Clinic, a dedicated center for arthroscopy and sports.